बताऊंगा कि क्यों ये फिल्म इतनी खास है और क्यों इसे देखकर आप अपना समय बेकार नहीं मानेंगे। Babli Bouncer एक ऐसी फिल्म है जो 23 सितंबर 2022 को रिलीज हुई थी और जब ये फिल्म रिलीज हुई तो बहुत से लोग इसे देखने के लिए उत्साहित थे, क्योंकि इसका निर्देशन किया था मशहूर फिल्म निर्माता मधुर भंडारकर ने। हाँ, वही मधुर भंडारकर जिन्होंने चांदनी बार, फैशन और कॉरपोरेट जैसी शानदार फिल्में बनाई है। अब आप सोच रहे होंगे कि जब मधुर भंडारकर ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया है तो ये किस बारे में होगी? क्या ये भी उनके बाकी फिल्मों की तरह समाज के काले पहलुओं पर आधारित होगी? लेकिन ये फिल्म थोड़ी अलग है। ये एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म है जो एक महिला की यात्रा पर आधारित है, जो समाज की स्थापित धारणाओं को चुनौती देती है। इस फिल्म का मुख्य किरदार है बबली, जो एक बाउंसर बनती है। बाउंसर का काम तो आपने सुना ही होगा, सुरक्षा करना, लड़ाई झगड़े में शामिल होना। लेकिन यहाँ बबली वो बाउंसर है जो एक लड़के की तरह नहीं बल्कि एक लड़की की तरह अपनी ताकत और सामर्थ्य को साबित करती है, और यही इस फिल्म की खासियत है। अब आप सोच रहे होंगे कि बबली जैसी लड़की को बाउंसर बनने की क्या जरूरत है, तो दोस्तों यही तो इस फिल्म की दिलचस्पी है। बबली का किरदार निभा रही Tamanna Bhatia, और आपको ये जानकर खुशी होगी कि उन्होंने इस किरदार को इतनी बेहतरी से निभाया है कि आपको लगेगा ही नहीं कि ये कोई फिल्मी किरदार है। तमन्ना ने बबली की भूमिका को जो ताजगी और आत्मविश्वास दिखाया है वो आपको पूरी तरह से आकर्षित कर लेगा। उनकी एक्टिंग आपको ना सिर्फ हंसाएगी बल्कि कई बार प्रेरित भी करेगी। फिल्म की कहानी एक छोटे से शहर की है जहां बबली अपनी मां और परिवार के साथ रहती है। वो एक साधारण लड़की है लेकिन उसके सपने बहुत बड़े हैं। उसकी चाहत है कि वो कुछ बड़ा करे और जब उसे बाउंसर बनने का मौका मिलता है तो वो उसे पकड़ लेती है। अब बबली का बाउंसर बनने का सफर सिर्फ एक कैरियर की शुरुआत नहीं बल्कि एक सशक्त महिला बनने की कहानी है और इस कहानी में जो मोड़ आते हैं वो आपके दिल को छू जाएगा। जब बबली को पहली बार बाउंसर बनने का अवसर मिलता है तो उसे न सिर्फ अपनी नौकरी को लेकर संदेह होता है बल्कि वो खुद को साबित करने के लिए समाज की कई चुनौतियों का सामना करती है। वो एक लड़के की तरह अपनी ताकत और अपने अधिकारों के लिए संघर्ष करती है, लेकिन इस प्रक्रिया में उसे ये एहसास भी होता है कि उसकी असली ताकत उसकी खुद की पहचान और आत्मसम्मान में है। यही इस फिल्म की मुख्य संदेश है। किसी भी समाज में पुरुष और महिला दोनों को समान अधिकार मिलने चाहिए और दोनों को अपनी अपनी जगह बनाने का पूरा हक है।
इस फिल्म के किरदार और उसकी विकास यात्रा को समझने के बाद ये कहना गलत नहीं होगा कि ये एक सामान्य फिल्म नहीं। बबली जैसी लड़की को बाउंसर बनने की चाहत, उसकी मानसिकता और उसकी यात्रा दर्शकों को एक नई दिशा देती है। फिल्म में उसके संघर्ष को इस तरह से पेश किया गया है कि आप इसे खुद को अपने जीवन से जोड़ पाएंगे। जब बबली अपनी चुनौतीपूर्ण यात्रा को शुरू करती है तो ये ना सिर्फ एक पेशेवर यात्रा है, बल्कि ये उसके आत्मविश्वास की यात्रा भी है। फिल्म का दूसरा पहलू इसकी कहानी है, जो आपको एक नई दिशा दिखाती है। ये फिल्म सिर्फ महिलाओं के अधिकारों और उनके आत्मसम्मान की बात नहीं करती, बल्कि ये दर्शाती है कि कैसे किसी भी पेशे में किसी भी व्यक्ति के लिए कोई भी बाधा नहीं होनी चाहिए। बबली जैसे किरदार को हम अक्सर फिल्मी दुनिया में देखते हैं, लेकिन इसमें जो असलियत है वो हमारे समाज की सच्चाई से जुड़ी है। बबली अपनी कहानी से ये संदेश देती है कि अगर एक महिला चाहे तो वो किसी भी क्षेत्र में अपना नाम कमा सकती है, चाहे वो कोई भी काम क्यों ना हो। कई बार फिल्मों में ऐसे किरदार होते हैं जो बाहर से मजबूत लगते हैं, लेकिन अंदर से कमजोर होते हैं। बबली का किरदार इस मामले में अलग है। वो न केवल शारीरिक रूप से मजबूत है, बल्कि मानसिक रूप से भी बेहद सशक्त है। फिल्म में बबली के किरदार की गहराई को इस तरह से दर्शाया गया है कि आप उसके साथ जुड़ जाते हैं और जब वो अपने सपनों को पूरा करती है तो आप महसूस करते हैं कि ये एक बड़ी विजय है। ये कहानी न केवल एक महिला के एम्पावरमेंट की कहानी है, बल्कि ये भी बताती है कि किसी भी पेशे में सफलता पाने के लिए सिर्फ ताकत ही नहीं, बल्कि आत्मविश्वास और हिम्मत भी ज़रूरी है। अब बात करते हैं फिल्म के निर्देशन की। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, फिल्म को मधुर भंडारकर ने डायरेक्ट किया है और आपको ये जानकर खुशी होगी कि उन्होंने इस बार एक हल्की फुल्की और मज़ेदार फिल्म बनाई है। हालांकि इस फिल्म में भी मधुर भंडारकर की वो परिपक्वता और समाज की स्थिति को समझाने की क्षमता साफ झलकती है। उन्होंने फिल्म को इस तरह से पेश किया है कि वो मनोरंजन के साथ।